नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि जो OPEC+ जो देश हैं, वो कंट्रीज हैं, अभी बताऊंगा वो कौन सी हैं, उनके द्वारा क्या है कि जो तेल का उत्पादन है यानी जो Oil Production है उसके अंदर कटौती कर दी है। अब किसी चीज़ के अंदर आप कटौती कर दोगे और उसकी मांग है तो ऑब्वियसली उससे आने वाले टाइम में तो कीमतें तो बढ़ने वाली हैं। तो यानी कि यहाँ हम चर्चा करेंगे कि क्या आने वाले टाइम में तेल की कीमतें बढ़ने वाले हैं, आने वाले क्या अब बहुत ही जल्द, क्योंकि OPEC ने तो कर दिया है कम तेल की प्रोडक्शन। तो इन तमाम बातों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए OPEC, इसकी फुल फॉर्म क्या है? Organisation of Petroleum Exporting Countries and its allies. अब ये जो प्लस का साइन है इसका भी मतलब है, क्योंकि इसके अंदर बाद में और देश शामिल हो गए तो इसको OPEC+ कहा जाने लगा था। फाउंडिंग मेंबर इसके अलग हैं, फिर बाद में दूसरे जो मेंबर आए इसको OPEC+ का फिर नाम इसको दे दिया गया था। अब यहां पर इसने जो अपनी Oil Production के अंदर जो है वो 2 मिलियन बैरल प्रतिदिन की कटौती करने का निर्णय लिया। देखिए OPEC एक ऐसा एक Organisation है जिसके अंदर जो तेल उत्पादक, जो तेल प्रोडक्शन जो देश हैं उसके अंदर ये शामिल होते हैं। अब यहां पर आप एक ऐसा ग्रुप बना लीजिए जो किसी चीज को कंट्रोल करते हैं, ऑब्वियसली ये पेट्रोल को कंट्रोल करते हैं, ऑयल को कंट्रोल करते हैं। तो अब सोचिए इनकी मनमानी कितनी बढ़ जाती है। अब यहां पर देखिए कोविड नाइनटीन महामारी की शुरुआत के बाद की ये सबसे बड़ी कटौती है। और America ने तो एक यहां पर एक बिल पास कर रखा है, no oil production and exporting cartel. ये बिल जो है, जो अमेरिकी जो कंज्यूमर है और जो बिजनेसमैन है उनकी तेल की कीमतें जो बढ़ रही हैं उनसे जो प्रभाव उनको पड़ेगा उसको बचाने के लिए, उनसे बचाने के लिए America ने ये बिल पास कर रखा है। अब यहां पर बात आती है कि इन्होंने प्रोडक्शन कम क्यों कर दी है। अब देखिए प्रोडक्शन कम करने के पीछे देखिए रीजन क्या दिए गए हैं। यूक्रेन पर एक तो रूस ने आक्रमण जैसे कर रखा है, जिससे क्या हुई थी कि तेल की कीमतें काफी बढ़ गई थी, लेकिन कुछ पिछले कुछ महीने से इसके अंदर कमी आई थी। यूरोप में मंदी की आशंका, चीन में लॉकडाउन के उपायों के कारण सितंबर 2022 तक इसकी जो कीमत है यानी कि जो प्रति बैरल है वो 90 अमेरिकी डॉलर से कम हो गई थी। अब इनको चिंता हो गई, अरे हमारे पैसे कम हो जाएंगे, हम कैसे अपनी इनकम को ज़्यादा करेंगे। तो ऑब्वियसली एक तो ये रीज़न था कि भैया आने वाले टाइम में प्रोडक्शन मतलब कि या तेल की जो आने वाले रिक्वायरमेंट जब वो कम होगी, लोग कम लेंगे तेल हमसे, तो बेटर रहेगा कि प्रोडक्शन कम कर देते हैं, रुपया बढ़ा देते हैं, तो हमारी जो इनकम है वो बनी रहेगी। एक तो यहाँ पर एक रीजन ये निकल के आता है। दूसरा यहाँ पर इस कटौती से देखिए कीमतें में वृद्धि होगी, जो जो मिडल ईस्टर्न जो कंट्री, कंट्रीज हैं उनको काफी ज्यादा फायदेमंद होने वाला है, क्योंकि देखिए यूरोप ने यूक्रेन पर आक्रमण के बाद रूस के खिलाफ तो जो प्रतिबंध लगा रखे हैं, अब इसके कारण क्या है जो मिडल ईस्टर्न जो कंट्रीज हैं उनकी तरफ वो अपना रुख कर लेंगे। और OPEC+ सदस्य इस बात से चिंतित है कि देखिए लड़खड़ाती वैश्विक अर्थव्यवस्था, तेल की मांग को कम कर देगी और इस कटौती के, इस कटौती को मुनाफे को बनाए रखने के तरीके के रूप में देखा जा रहा है कि भैया जो प्रोडक्शन जो कम की गई है वो एक तरीके से अपना प्रॉफिट, भैया उस प्रॉफिट में कोई कमी ना आए, हर कोई अपने अपने बारे में सोच रहा है। ये जो OPEC कंट्रीज हैं अभी इनका ऑब्जेक्टिव आपको बताएंगे, ऑब्जेक्टिव में तो लिखा गया है कि भाई हम तेल की जो मार्केट है उसको बैलेंस करना चाहते हैं, उपभोक्ता को ज्यादा से ज्यादा फायदा पहुंचाना चाहते हैं, लेकिन एक्चुअल में ये कार्टेल है। कार्टेल बोले तो एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो सिर्फ और सिर्फ अपना फायदा देखती है और अपने फायदे के लिए उन्होंने तेल की प्रोडक्शन जो है वो कम कर दी है। अब यूक्रेन पर रूस के आक्रमण के साथ हुई जो तेल की कीमतों में वृद्धि और OPEC के संस्थापक सदस्यों में से जो एक सऊदी अरेब है, दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था बनने में सहायक हुई है कि भाई रूस ने आक्रमण किया यूक्रेन के ऊपर, तेल की कीमतें बढ़ गई, बढ़ते करके जो सऊदी अरेब है, सऊदी अरेबिया है, उसकी अर्थव्यवस्था बहुत तेजी से बढ़ रही है और यह संभव है कि रूस OPEC को प्रभावित भी कर सकता है। अब देखिए ऑब्वियसली रूस के पास कच्चे तेल के भंडार हैं। अब कच्चे तेल के भंडार हैं, ये पश्चिम देशों को बहुत ज्यादा मुनाफा मतलब फायदा पहुंचाता है अपने कच्चे तेल के कारण। अब पश्चिम देशों ने जैसे इसके ऊपर सैंक्शन लगा रखे हैं, अब OPEC ने अपनी प्रोडक्शन कम कर दी है। ये सारी जो चीजें हैं पश्चिम के लिए, देखिए रूस पर ऊर्जा प्रतिबंध का विस्तार करना ये बहुत महंगा साबित होने वाला है वेस्टर्न कंट्रीज को। अब वेस्टर्न कंट्रीज के साथ साथ यूरोपीय देशों पर और America के ऊपर क्या क्या प्रभाव पड़ रहा है, इनको हम इंडिविजुअली जान लेते हैं। यूरोपियन देशों पर जो प्रभाव पड़ेगा उसको देखते हैं। हाल ही में ये देखिए यूरोपीय संघ ने रूस से तेल हम लेंगे, इसके ऊपर इन्होंने एक मूल्य सीमा लागू कर दी, यानी एक कैप लगा दी, भाई इससे ज्यादा हम नहीं ले सकते, हम कम लेंगे। और इस योजना के तहत इन्होंने कहा है कि ये देशों को केवल समुद्र के माध्यम, जो ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम से जो रूसी तेल आया है, जो पेट्रोलियम उत्पाद को खरीदने की अनुमति होगी, जो मूल्य सीमा पर या उससे नीचे बेचे जाते हैं, मतलब ज्यादा फायदा नहीं पहुंचाना है रूस को, कम लो, बहुत कम लो। हालांकि आपूर्ति को कम करने के हालिया निर्णय से वैश्विक तेल की कीमतों में उछाल आने की संभावना है, जिससे भैया रूस को अपने कच्चे तेल के निर्यात में महत्वपूर्ण जो रिवेन्यू कमाने का जो लक्ष्य है वो मदद मिलेगी उसको, वो लक्ष्य प्राप्त करने के अंदर। संयुक्त राज्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा? देखिए संगठन से बार बार तेल उत्पादन बढ़ाने की मांग करने के कारण, अभी आपने स्टार्टिंग में एक चीज देखी होगी, मैं आपको एक चीज दिखाता हूं, यहां पर देखिए OPEC plus to cut oil production by 2 million barrel per day to shore up the price defying US pressure. मतलब इसका मतलब ये हुआ कि यूएस जो है वो बार बार जो OPEC+ देश हैं उनको कहता आ रहा था कृपया करके प्रोडक्शन बढ़ा दीजिए, कृपया करके प्रोडक्शन बढ़ा दीजिए, लेकिन उन्होंने प्रोडक्शन बढ़ाई नहीं। यानी कि जो बाइडेन जब से आए हैं उनके एक तरीके से कह सकते हैं कि दिन बड़े खराब चल रहे हैं, उनकी तो कोई बात मान ही नहीं रहे। तो America ने तो कहा कि देखिए आप प्रोडक्शन बढ़ा दीजिए, लेकिन उनके प्रोडक्शन बढ़ाने की मांग एक तरीके से खारिज ही कर दी गई। अब इस प्रोडक्शन बढ़ाने की जो मांग तो एक तरीके से खारिज तो की गई, ऊपर से प्रोडक्शन कम और कर दी गई, जिसके लिए America के लिए जो कदम है वो बहुत ज़्यादा हानिकारक होने वाला है America के लिए। अब कटौती में कमी और बाद में तेल की कीमतों में वृद्धि विशेष रूप से America के लिए तो बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकते हैं, क्योंकि नवंबर 2022 में मध्यावधि चुनावों से पहले जो ये इन्फ्लेशन रेट को कम करने की कोशिश कर रहे हैं उसके ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ने वाला है। ये तो हो गया, हमने बात कर ली कि प्रभाव जो यूरोपियन देशों पे और यूएस पे क्या पड़ने वाले हैं। भाई भारत के ऊपर भी तो कोई प्रभाव पड़ता होगा बेशक। देखिए भारत अपने कच्चे तेल की खपत का लगभग पिचासी परसेंट, एट्टी फाइव परसेंट हम बाहर से मंगा रहे हैं। अब इससे तेल प्रोडक्शन कम करेंगे, तेल प्रोडक्शन कम करने के कारण तेल की जो कीमत है उनके अंदर वृद्धि होगी। अब ऑब्वियसली जो हमारा एक जो आयात बिल है, इंपोर्ट बिल है, वो बढ़ने वाला है। इंपोर्ट बिल बढ़ने से केवल मुद्रा फीस, मुद्रास्फीति यानी इन्फ्लेशन तो बढ़े ही बढ़ेगी, उसके खिलाफ उसके साथ ही साथ करंट अकाउंट डेफिसिट जो हमारा राजस्व है, राजस्व घाटा वो, वो भी बढ़ेगा। इसके अलावा जो डॉलर के मुकाबले जो रुपया है वो कमजोर होगा, शेयर मार्केट है जो वो उससे वो प्रभावित होने वाला है। तो बहुत सारी चीजें हमारे देश में प्रभावित होने वाली हैं। ऐसा नहीं है कि America हो गया या यूरोपियन जो ये वेस्टर्न कंट्रीज होगी इनके ऊपर ही प्रभाव पड़ेगा, भारत के ऊपर प्रभाव नहीं पड़ेगा। एक चीज देखिए, हम अगर किसी चीज के ऊपर डिपेंडेंट है, 85% हम मान लीजिए 100 लीटर हम तेल की हमारे देश को जरूरत है तो उसमें से 85 लीटर तेल तो हम बाहर से मंगा रहे हैं। अब इस 85 लीटर तेल में अब प्रोडक्शन कम हो गई, मांगने वाले बहुत सारे बैठे हैं, तो ऑब्वियसली इसकी कीमतें तो बढ़ जाएंगी। कीमतें बढ़ने पर हमारे देश में भी इसमें प्रभाव पड़ेगा और बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ने वाला है। जीडीपी का लगभग 0.4% तक बढ़ सकता है भाई साहब, इतना ज्यादा हमारे ऊपर ये प्रभाव पड़ेगा। अब OPEC क्या है इसको भी जान लेते हैं। जो इसके फाउंडिंग मेंबर्स हैं, देखिए ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला। 1960 में इसको बनाया गया था और OPEC ने काफी ज्यादा विस्तार कर लिया। अब इसके 13 सदस्य राज्य हैं। ये सदस्य जो हैं वो Algeria, Angola, Congo, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Saudi Arab, Saudi Arab Emirates, Venezuela. Qatar भी हुआ करता था, लेकिन 2019, 1 जनवरी 2019 को इसने अपनी सदस्यता यानी मेंबरशिप छोड़ दी थी। अब इसके अलावा इसमें 10 अलग और मेंबर है जिसके कारण इसको OPEC+ कहा जाता है। और पहले OPEC+ देशों में 13 सदस्यों के साथ Azerbaijan, Bahrain, Brunei, Kazakhstan, Malaysia, Mexico, Oman, रूस, दक्षिण सूडान और सूडान, ये देश भी इसके अंदर आते हैं। और जो इसका मेन ऑब्जेक्टिव है, देखिए इस संगठन का जो उद्देश्य है, जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या है, अपने सदस्य देशों की पेट्रोलियम नीति यानी जो पेट्रोलियम जो पॉलिसी है उसको बनाना, एकीकरण करना, और जो उपभोक्ता है, जो कंज्यूमर है, वो उसके लिए भाई साहब पेट्रोलियम की कुशल, आर्थिक और नियमित आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए तेल बाजार का स्थिरीकरण करना, मतलब कि स्टेबलाइजेशन करना। सीधी सी बात है ये बोल रहे हैं कि भैया हमें एक ऐसा मार्केट देना है कि कंज्यूमर को भी फायदा हो, हमें भी फायदा हो, मतलब सब फायदे में रहें, बैलेंस बन के रहें। लेकिन एक्चुअल में ऐसा कुछ है नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ अपना फायदा देखते हैं, इनको कोई कंज्यूमर से लेना देना नहीं है। फिर भी आने वाले टाइम देखेंगे, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी आने वाली है, इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर जैसे प्रोडक्शन हो रहा है या फिर कहीं की ट्रांसपोर्टेशन जैसे इलेक्ट्रिसिटी पर ट्रांसफर हो रहा है, तो ये कुछ एक दिन के मेहमान हैं। आने वाले टाइम में ये फिर कहेंगे कि भैया ले जाओ। जैसे कि कोरोना टाइम में इनके लिए तेल बिकना मुश्किल हो गया था, इनके तेल रखने तक के रुपए इनके लगने लग गए थे। ये कुछ एक टाइम की बात है। पहले ये जो OPEC जो था, ये मतलब कि जो तेल कंपनियां जो थी वो इसको नियंत्रण किया करती थी, जिनको सेवन सिस्टर्स कहते थे। अब OPEC ने कहा कि देखिए हम पेट्रोलियम बाजार पर इतने ज़्यादा हमारा इन्फ्लुएंस है, कृपया करके हमें थोड़ी अहमियत दीजिए, अधिक तरजीह देने की इन्होंने कहा है कि हमारी कुछ बातें मान लीजिए। अगर वर्ष 2018 के अकॉर्डिंग अगर हम बात माने तो दुनिया के कच्चे तेल का लगभग 40% इन OPEC के पास है। दुनिया के तेल भंडार का 80% का हिस्सा ये रखते हैं। और आमतौर पर यह निर्धारित करने के लिए हर महीने मिलते हैं कि देश जो इसके सदस्य जो देश हैं वो कितना तेल का प्रोडक्शन करेंगे। हालांकि कई लोगों का यह आरोप भी है कि OPEC एक कार्टेल है। कार्टेल मतलब कि एक ऐसी संस्था है जो नियंत्रण इस तरीके से व्यवहार करती है कि तेल की आपूर्ति यानी प्रोडक्शन उसका निर्धारण करना और विश्व बाजार में इसकी कीमत को प्रभावित करना, मतलब ये एक तरीके से अपने फायदे के लिए ही खेलते हैं। हर कोई अपने फायदे के लिए ही खेल रहा है। ये सिर्फ दिखावा हो जाता है कि हम ये जो उपभोक्ता की बात लिखी है ना, ये सिर्फ और सिर्फ नाम मात्र है, कोई उपभोक्ता के लिए नहीं सोचता, सिर्फ अपने के लिए ही सोच रहे हैं। प्रोडक्शन भी कम करना, आने वाले टाइम में जो इनके तेल की प्रोडक्शन ऑटोमेटिकली कम होने वाली है उसको बैलेंस करने की खुद कोशिश कर रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं कि जो आज का जो टॉपिक है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। OPEC+ क्या है ये भी समझ में आ गया होगा। यहाँ पर कैसे ये प्रोडक्शन को कम करेंगे, कैसे आने वाले टाइम में तेल की कीमतें बढ़ेंगी, तम ये तमाम बातें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो समझ में आ गई हो तो मुझे कैसे समझाएंगे, वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके। पीडीएफ के लिए ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching.